नमस्कार, Chanakya IAS Academy के संपादकीय विश्लेषण में आपका स्वागत है। बढ़ते हैं अपने संपादकीय से संबंधित इस वीडियो की ओर। सबसे पहले हम यह देखते हैं कि आज हम किन किन संपादकीय और आलेख पर चर्चा करने वाले हैं। द हिंदू में आज दो एडिटोरियल पब्लिश हुए हैं। इसमें से एक एडिटोरियल जिसका शीर्षक है एक्सेलेंस इन डाइवर्सिटी, इस पर हम चर्चा करेंगे, जबकि दूसरा एडिटोरियल जिसका शीर्षक है डिस्करेजिंग नंबर्स, तो इस एडिटोरियल पर हम चर्चा नहीं करेंगे। उसका कारण यह है कि यह editorial national family health survey 5 पर आधारित है और हमारा जो लेटेस्ट एडिटोरियल का वीडियो है उसमें हमने विस्तार पूर्वक इस पर चर्चा की है। उसके बाद हम जिन आलेखों पर चर्चा करने वाले हैं वो आलेख है, पहला a protocol of deference that is plainly injurious, दूसरा privacy a fundamental right the state must protect, और तीसरा the long road to food security. तो चलिए एक एक कर संपादकीय और आलेख पर चर्चा करते हैं। सबसे पहले हम चर्चा करते हैं आज के संपादकीय पर, जिसका शीर्षक है एक्सेलेंस इन डाइवर्सिटी, और यह संपादकीय जीएस पेपर टू में शामिल विषय शिक्षा के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है। इस संपादकीय का आधार है आईआईटी में शिक्षकों की कमी। हमें यह पता है कि 2008 ईस्वी के बाद से आईआईटी की प्रणाली में विस्तार किया गया है। वह इस प्रकार से कि 2008 के बाद से आरक्षण का विस्तार करके आईआईटी में नामांकन लेने वाले छात्रों में ओबीसी छात्रों को भी आरक्षण की सुविधा प्रदान की जा रही है, और दूसरा शिक्षक पद पर नियुक्ति के लिए आरक्षण की व्यवस्था की गई। शिक्षक पद पर नियुक्ति के लिए आरक्षण की जो व्यवस्था की गई है उसका विधिक आधार है central educational institution reservation in teachers cadre act 2019। इसके अंतर्गत केंद्रीय शिक्षण संस्थानों में शिक्षक पदों पर आरक्षण की व्यवस्था की गई और इसके द्वारा जितनी भी नियुक्तियां निकलती है उसमें से 50% seat SCs, STs, socially and educationally backward classes और इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन के लिए आरक्षित रहता है। परंतु इस कानून के अंतर्गत कुछ संस्थानों को शामिल नहीं किया गया है। ये वैसे संस्थान हैं जो अनुसंधान और रणनीतिक रूप से महत्वपूर्ण है। यहाँ पर इन संस्थानों के नाम की सूची दी गई है। अब जबकि कानून लागू किया जा रहा है, परंतु यह देखा जा रहा है कि इस आरक्षण का लाभ नहीं मिल पा रहा है। आखिर इसका क्या कारण है? इसका कारण यह है कि आरक्षित पदों के अंतर्गत जितने शिक्षकों की मांग है उतनी मात्रा में शिक्षकों की पूर्ति नहीं हो पा रही है, और इसकी पुष्टि आंकड़े भी करते हैं। वह कैसे? तो आईआईटी दिल्ली में 30% शिक्षकों की कमी देखी गई है। कुल मिलाकर भारत में ऐसे 23 संस्थान हैं जहां पर कि आरक्षित पदों के लिए आवश्यक शिक्षकों की कमी है, और इस समस्या के समाधान के लिए शिक्षा मंत्रालय के द्वारा एक समिति का गठन किया गया, जिसका कार्य था केंद्रीय संस्थानों में छात्रों के पंजीकरण और फैकल्टी की आवश्यकता के लिए आरक्षण के बेहतर ढंग से लागू करने के लिए सुझाव देना।
समिति ने अपने सुझाव दिए। देखिए क्या सुझाव दिया। समिति ने यह बात कही कि आईआईटी में शिक्षक भर्ती में आरक्षण के नियमों का पालन ना हो, ठीक वैसे ही जैसे अनुसंधान और रणनीतिक रूप से महत्वपूर्ण संस्थानों में आरक्षण के नियमों का पालन नहीं होता है। इसमें एक कार्य यह भी किया जा सकता है कि जो स्पेसिफाइड ग्रेड असिस्टेंट प्रोफेसर हैं उनको आरक्षण प्रदान किया जाए। तो इसका अर्थ यहां पर यह है कि आईआईटी में शिक्षक पदों के लिए जो आरक्षण की व्यवस्था है उस आरक्षण की व्यवस्था को कुछ समय के लिए टाल दिया जाए। अब हमें यह पता है कि संविधान के द्वारा जो समता का अधिकार प्रदान किया गया है उसका उद्देश्य है ऐतिहासिक गलतियों में सुधार करना। मतलब कि संविधान द्वारा प्रदत्त समता के अधिकार के अंतर्गत जो एक वर्ग के विरुद्ध भेदभाव दिखता है उसका उद्देश्य है कि दूसरे वर्ग को लाभान्वित किया जा सके ताकि समतामूलक और विविधीकृत समाज का निर्माण हो सके। और अब इस बात को भी स्वीकार किया जा सका है कि पारंपरिक विशेषाधिकार के स्थान पर अगर किसी व्यक्ति को सही अवसर और उचित सुविधा प्रदान की जाए तो फिर यह जो जन्मजात योग्यता की एक अवधारणा है उस अवधारणा को हटा दिया जा सकता है। और इस दृष्टिकोण का उद्देश्य है वंचितों को न्याय प्रदान करना। शिक्षा मंत्रालय के द्वारा गठित समिति ने भी इसी समान अवधारणा को स्वीकार किया, जो स्पष्ट होता है समिति के सुझाव के द्वारा। समिति ने यह सुझाव दिया कि आईआईटीज में सरकार के द्वारा एक प्रोग्राम को प्रारंभ किया जाना चाहिए जो छात्रों को उच्च गुणवत्ता युक्त एकेडमिक कार्यों से परिचय कराए ताकि ये छात्र आरक्षण के लिए योग्य हो सके और उन छात्रों को वैकल्पिक रूप से पीएचडी के लिए भी तैयार किया जाए अगर वो शिक्षक बनना चाहते हैं तो। तो इसका लाभ यहां पर यह होगा कि भविष्य में आरक्षित पदों की नियुक्ति पर शिक्षकों की कमी नहीं होगी। यह सुझाव काफी उपयोगी हो सकता है, न केवल आईआईटी के लिए आवश्यक आरक्षित शिक्षकों की कमी को पूरा करेगा बल्कि बड़ी संख्या में अन्य तकनीकी शिक्षण संस्थानों को भी इससे जोड़ेगा जो अनुसंधान में उत्कृष्टता को चाहते हैं। इसके साथ ही सरकार के लिए यह जरूरी है कि पब्लिक स्कूल के सिस्टम या प्रणाली को मजबूत करे, क्योंकि शिक्षा को प्राप्त करने का वह एक आधार है, या यूं कहें कि इससे शिक्षा प्राप्ति की नींव मजबूत होगी तो भविष्य में आरक्षित पद पर गुणवत्ता युक्त शिक्षकों की कमी का सामना नहीं करना पड़ेगा, जिस कमी का सामना अभी करना पड़ रहा है। देखते हैं इससे संबंधित प्रश्न। प्रश्न है कि आरक्षण के सही प्रतिफल के लिए शिक्षा की बुनियाद को मजबूत करने की आवश्यकता है।
इस प्रश्न को अगर आप लिखना चाहते हैं तो 200 शब्दों में आप लिखने का प्रयास करें। अब हम बढ़ते हैं अपने आलेख की ओर। यह रहा हमारा पहला आलेख जिसका शीर्षक है a protocol of deference that is plainly injurious. इस आलेख को हम जीएस पेपर टू में शामिल विषय कार्यपालिका एवं न्यायपालिका के साथ जोड़कर देख सकते हैं। इस आलेख का आधार है नए संसद भवन का निर्माण। हमें यह पता है कि जिस नए संसद भवन का शिलान्यास हाल ही में किया गया, उस नए संसद भवन के निर्माण से संबंधित कई विवाद सामने आए और यह विवाद सुप्रीम कोर्ट भी पहुंचा। और इसी नए संसद भवन निर्माण के मामले की सुनवाई के दौरान न्यायाधीश ए एम खानविलकर की अध्यक्षता वाली पीठ ने एक कथन दिया। जरा इस कथन को आप गौर से सुनिएगा। कथन यह है कि हमने सोचा कि हम बुद्धिमान लिटिगेंट मतलब मुकदमेबाज के साथ वार्ता कर रहे हैं। हमने आपको आदर भाव भी दिया ताकि आप बुद्धिमत्तापूर्ण तरीके से कार्य करेंगे। यहां पर एक शब्द है और यह शब्द है आदर भाव, ताकि आप बुद्धिमत्तापूर्ण तरीके से कार्य करेंगे। और ठीक ऐसा ही आदर भाव न्यायालय के प्रति भी दिखाया जाना था। अब यहां पर मैंने जिस कथन की चर्चा की वहां पर एक शब्द बड़ा महत्वपूर्ण है और वह शब्द है आदर भाव। लेखक का यह कहना है कि यह आदर भाव का शब्द है इनोवेटिव ज्यूरिस्प्रूडेंस ऑफ डिफरेंस की स्थापना करता है और इस कथन को न्यायिक क्षेत्र से जुड़े लोगों ने काफी गंभीरता से लिया है। और उनका यह कहना है कि अचानक ही हाल के वर्षों में न्यायपालिका के द्वारा जो निर्णय दिए गए हैं या जो निर्णय नहीं दिए गए हैं, इन दोनों के आधार को अब समझना बड़ा आसान हो गया। और यह आधार क्या हो गया? यह आधार यह हुआ कि जितने भी निर्णय दिए गए या निर्णय नहीं दिए गए, उनका आधार है ज्यूरिस्प्रूडेंस ऑफ डिफरेंस या प्रोटोकॉल ऑफ डिफरेंस। न्यायाधीश ए एम खानविलकर की अध्यक्षता वाली पीठ ने जो कथन दिया वह कई प्रश्नों को आमंत्रित करता है। देखिए कौन कौन से प्रश्न है। प्रश्न यह है कि आखिर शीर्ष अदालत ने किसके लिए आदर भाव का प्रस्ताव पेश किया? एक व्यक्ति को, एक प्रधानमंत्री को, या एक कानून मंत्री को, या एक विनम्र राजनीतिक शासन को, या एक कार्यपालिका को संस्थागत इकाई के रूप में, मतलब न्यायपालिका के द्वारा एक कार्यपालिका को संस्थागत इकाई के रूप में। जबकि इसका दूसरा पक्ष भी होगा, वह क्या है वो देखिए कि आखिर यह सम्मान दे कौन रहा है? जो न्यायाधीश बोल रहे हैं वह यह सम्मान दे रहे हैं, या कोई और न्यायाधीश यह सम्मान दे रहा है या आदर भाव दे रहा है, या यह जो मौजूदा न्यायिक नेतृत्व है उनका कोई नया हथकंडा है, या सुप्रीम कोर्ट की अध्यक्षता में पूरी न्यायपालिका एक संवैधानिक संस्था के रूप में यह आदर भाव कार्यपालिका को प्रदान कर रहा है। हालांकि जितने भी प्रश्न यहां पर दिए गए हैं उन सारे प्रश्नों के आधार पर किसी एक निष्कर्ष पर पहुंचना मुश्किल है। इसी आदर भाव के संदर्भ में अमेरिका से तुलना की गई है। अमेरिका में हाल में ही राष्ट्रपति चुनाव हुए और इस राष्ट्रपति चुनाव के परिणाम पर ट्रंप ने प्रश्न चिन्ह लगाया। ट्रंप ने पूरी चुनाव प्रक्रिया पर ही प्रश्न चिन्ह लगा दिया और ट्रंप इस मामले को अमेरिकी सुप्रीम कोर्ट में ले जाना चाहता था। तो होना यह चाहिए था कि सुप्रीम कोर्ट में ट्रंप के दावे पर मुकदमा चलना था, क्योंकि ज्यादातर जजों की नियुक्ति रिपब्लिकन पार्टी के शासन के दौरान ही हुई थी, परंतु ऐसा नहीं हुआ। सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीशों ने प्रमुखता दी किसको? संवैधानिक दृष्टिकोण और नैतिकता को, ना कि सत्ता में मौजूद नेताओं को। अमेरिका में यह बात पूरे तरीके से स्पष्ट है कि यदि कोई राष्ट्रपति यह सोचता है कि सुप्रीम कोर्ट उसको आदर देगा तो यह पूर्ण रूप से एक मूर्खता वाली बात होगी। और यह भी सोच से एकदम परे है, अलग है कि सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश अमेरिकी राष्ट्रपति के इस आदर वाली सोच पर विचार करेगा या उसे इंटरटेन करेगा, क्योंकि लोकतंत्र में संस्थान एक दूसरे का सम्मान करते हैं, ना कि आदर भाव प्रकट करते हैं। यहां इसलिए आदर भाव के प्रकट करने की बात कही जा रही है क्योंकि आदर भाव के प्रकट होने का मतलब है कि एक संस्थान दूसरे संस्थान से श्रेष्ठ है, या यूं कहें कि एक संस्थान दूसरे संस्थान से कमतर है। यहां पर अमेरिका का उदाहरण इसलिए लिया गया क्योंकि अगर भारतीय न्यायिक व्यवस्था की बात करें तो फिर भारतीय न्यायिक व्यवस्था की कार्यप्रणाली काफी हद तक अमेरिकी न्यायिक व्यवस्था की कार्यप्रणाली के समान है। तो आलेख में यह बात कही जा रही है, प्रोटोकॉल ऑफ डेफरेंस का यह जो कथन है यह चौंकाने वाला है, क्योंकि डेफरेंस या आदर भाव से संबंधित विचार रजामंदी का सुझाव देता है, जिसमें यह बात नहीं देखी जाती है कि आखिर इस बात में समर्थन देने का विधि का आधार है या नहीं, मतलब इसमें संवैधानिक माप मौजूद नहीं रहता है। हमें यह पता है कि एक संस्थान की उत्कृष्टता लगातार तभी बनी रहती है जब उस संस्थान में शामिल पुरुष या स्त्री मजबूत होते हैं, और यही बात न्यायपालिका पर भी बैठती है। और यह सच है कि न्यायालय में सभी न्यायाधीश की बौद्धिक क्षमता एक जैसी हो या समान हो, यह नहीं हो सकता। एक न्यायाधीश अपनी बौद्धिक गहराई, नैतिकता, व्यक्तिगत सूझबूझ, राजनीतिक प्राथमिकता, न्यायिक तेवर, इनकी सीमा के भीतर ही प्रदर्शन करते हैं और सभी न्यायाधीशों में गुणों और विशेषताओं का भंडार हो यह संभव नहीं है। मतलब यह कि सभी न्यायाधीश में गुणों और विशेषताओं की वह स्थिति नहीं होती है कि वे न्यायिक धैर्य का विकास कर सके। अब हम बात करते हैं संतुलन और प्रतिसंतुलन की।
जो पिछली घटनाओं पर आधारित है। यहां पर यह बात कही जा रही है कि न्यायाधीशों को संवैधानिक स्वरूप और संस्थात्मक व्यवस्था के द्वारा सुरक्षा कवच प्रदान किया जाता है ताकि न्यायाधीश अपनी बौद्धिक सीमा का विस्तार कर सके और नैतिकता और सम्मान के साथ अपने न्यायिक धर्म का निर्वाह भी कर सकें। तो संक्षिप्त रूप से भारत के संविधान निर्माताओं ने संविधान के द्वारा इस आदर्श को प्रस्तुत किया था। और एक उदाहरण देखिए, उदाहरण यह है कि एक बार सरदार वल्लभ भाई पटेल ने नेहरू को यह बात कही कि कार्यपालिका अब संविधान का सामना कर रहा है। इसका अर्थ है कि कार्यपालिका के सभी कार्य को विधिक अनुमति और न्यायिक औचित्य की आवश्यकता है। यह बात इसलिए कही जा रही है क्योंकि ऐसा उस समय लग रहा था कि राजनीतिक रूप से राजनीतिक वर्ग अपनी कार्यपालिका की भूमिका में अपनी शक्ति और विशेषाधिकार का आत्मसमर्पण कर रहा था, सकारात्मक रूप से नहीं, नकारात्मक रूप से। वह किस लिए? वह इसलिए ताकि वह एक मनमाना प्राधिकारी की शक्ति को प्राप्त कर सके। और उसका आधार क्या होगा? उसका आधार वही होगा कि राष्ट्रीय सुरक्षा को खतरा है या देश में आपात की स्थिति है। तो सार रूप में गणतंत्र के नैतिक स्वास्थ्य और लोकतांत्रिक मजबूती को संस्थागत रूप से सुरक्षित किया जाना था, ना कि राष्ट्रीय संरक्षक के रूप में, जिसमें राष्ट्रीय संरक्षक के नाम पे देश का नेतृत्व करने वाला व्यक्ति प्रजा के नायक के मुखौटे को धारण करता है। अब हम बात करते हैं वर्तमान स्थिति की, जिसका शीर्षक है परंपरा के साथ मतभेद। वर्तमान में न्यायालय एक संस्था के रूप में संसद के समक्ष आदर भाव का प्रदर्शन कर रहा है, क्योंकि संसद के द्वारा पारित कानून लोकतांत्रिक विवाद से अलग कर दिया गया है। इसका अर्थ यहां पर यह है कि जिस किसी भी कानून को संसद ने पारित कर दिया तो फिर उस पर किसी प्रकार के वाद विवाद की गुंजाइश ही नहीं है, वह कानून अपने पूरे स्वरूप में सही है। अब इसका एक उदाहरण देखिए। उदाहरण यह है कि उच्च न्यायालय ने सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट के आलोचकों एवं प्रदर्शन करने वालों पर एक जरा भी सहानुभूति नहीं दिखाई। प्रोटोकॉल ऑफ डिफरेंस मतभेद प्रदर्शित करता है, किससे? स्वतंत्रता एवं स्व अभिव्यक्ति के गौरवमयी अतीत से, जिसे स्वतंत्रता के बाद फिर से खोजा गया था आपातकाल में। प्रोटोकॉल ऑफ डिफरेंस गणतंत्र के स्वास्थ्य के लिए हानिकारक है और प्रोटोकॉल ऑफ डिफरेंस न्यायपालिका के न्यायिक सक्रियता या जुडिशियल एक्टिविज्म के यंत्र को शिथिल करता है। अगर कोई पार्टी या कोई व्यक्ति चुनाव में जीतता है तो फिर वह केवल कार्यपालिका पद को धारण करने के योग्य बनता है।
और बिना न्यायिक दबाव के चुनाव में जीतने वाला यह व्यक्ति या दल पदभ्रष्ट महत्वाकांक्षी व्यक्ति या समूह के रूप में अपने आप को मजबूत बनाता है। वर्तमान में अगर हम राजनीतिक क्रियाकलापों पर गौर करें तो राजनीतिक समूह में अहम का प्रवेश हो चुका है। प्रणाली में नैतिक असंवेदनशीलता हावी है। यही कारण है कि सिंधु बॉर्डर पर किसान एकत्रित हैं। अब हम इस आलेख से संबंधित प्रश्न देखते हैं। प्रश्न है कि गणतंत्र की स्थापना के लिए यह आवश्यक है कि संस्थान एक दूसरे का सम्मान करे, कथन की समीक्षा करें। बढ़ते हैं अपने दूसरे आलेख की ओर। दूसरा आलेख जिसका शीर्षक है privacy a fundamental right the state must protect. इस आलेख को हम जीएस पेपर टू में शामिल विषय मूल अधिकार के साथ जोड़कर देख सकते हैं। चलिए देखते हैं इस आर्टिकल को विस्तार के साथ। इसका आधार क्या है? आधार है निजता का अधिकार। मामला यह है कि बॉम्बे हाईकोर्ट ने सरकार को यह आदेश दिया कि वेबसाइट पर आरटीआई आवेदक के पता को हटा दे, मतलब उनके एड्रेस को हटा दे। अब बॉम्बे हाईकोर्ट के इस आदेश पर आपत्ति जताई गई। आधार क्या दिया गया? आधार यह दिया गया कि ऐसा कोई कानून नहीं है जो राज्य को नागरिक के पता को सार्वजनिक करने से रोकता है। अब यह जो आपत्ति जताई जा रही है बॉम्बे हाईकोर्ट के निर्णय या आदेश पर, यह पूर्ण रूप से निराधार है। इसका क्या कारण है? तो इसके तीन कारण हैं। तो चलिए बात करते हैं पहले कारण पे कि बॉम्बे हाईकोर्ट के आदेश पर आपत्ति करने वालों का यह कहना है कि सार्वजनिक टेलीफोन डायरेक्टरी और वोटर लिस्ट में जो सूचना होती है उसको तो निजी सूचना नहीं माना जाता, और फिर सामाजिक कल्याण कार्यक्रम में लाभार्थियों की जो सूची जारी की जाती है, सार्वजनिक किए गए लाभार्थियों की इस सूची को निजी नहीं माना जाता। और यह इसलिए नहीं माना जाता ताकि पारदर्शिता की बहाली हो, और यह जो पारदर्शिता यहां पर है वह किसके लिए है? वह लोक हित के उद्देश्य को पुष्ट करता है। अब ये जो उदाहरण यहां पर दिया गया, यह उदाहरण उस अवधारणा पर आधारित है कि भारतीय अपनी निजता का ख्याल नहीं करते हैं, और ठीक यही आधार दिया था स्टेट ने पुट्टुस्वामी मामले में, जिसे नौ सदस्यीय सुप्रीम कोर्ट के पीठ ने पूर्ण रूप से नकार दिया था। और देखिए, सबसे बड़ी बात यहां पर यह है कि जिस टेलीफोन डायरेक्टरी की यहां पर बात की गई, जिस लाभार्थी की सूची की यहां पर बात की गई है, वह अभी न्यायिक परीक्षण से नहीं गुजरा है, खासकर तब जब इन सूचनाओं को डिजिटल रूप से उपलब्ध कराया जाता है, क्योंकि डिजिटली रूप से अगर कोई सूचना उपलब्ध होती है तो फिर यह व्यक्ति को किसी भी रूप में नुकसान पहुंचा सकता है, क्योंकि उस सूचना का क्षेत्र काफी व्यापक हो जाता है, या यूं कहें कि वहां तक लोगों की पहुंच असीम हो जाती है। और ठीक यही बात नौ सदस्यीय पीठ ने भी कही थी। और यह कहना कि व्यक्ति के पते का सार्वजनिक होना लोकहित का मामला है तो सभी मामले में यह सही नहीं हो सकता। जैसे आरटीआई आवेदकों के नाम का खुलासा कि यह लोकहित का मामला है, यह सही नहीं है। अब हम बात करते हैं दूसरे कारण। आपत्तिकर्ता इस मामले में सही हो सकते हैं कि बॉम्बे हाईकोर्ट के आदेश के पीछे का तर्क नहीं है। मतलब ये कि बॉम्बे हाईकोर्ट ने अपने आदेश के पीछे का कोई तर्क नहीं दिया। अब बता रहा हूं इसका क्या कारण है। इसका कारण यह है कि आपत्तिकर्ता ने यह बात इस वर्ष की शुरुआत में इलाहाबाद हाईकोर्ट के उस निर्णय पर कही जिसमें कोर्ट ने उत्तर प्रदेश सरकार से यह प्रश्न किया था कि सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट विरोध प्रदर्शन में शामिल लोगों के पते एवं फोटो को सार्वजनिक क्यों किया गया, क्योंकि ऐसा करना इनके मूल अधिकार का उल्लंघन है। तो मतलब यहां पर यह है कि इलाहाबाद हाईकोर्ट ने निजी ब्यौरे को सार्वजनिक नहीं किए जाने का आधार दिया, जबकि बॉम्बे हाईकोर्ट ने ऐसा कोई आधार नहीं दिया। परंतु आदेश के पीछे के तर्क को देखने में आपत्तिकर्ता असफल रहे। अब इसके पीछे का तर्क देखिए कि नागरिकों की पहचान, जिसमें उनके पते को निजी या व्यक्तिगत सूचना के रूप में सुरक्षा देने की बात की जाती है, गैर आधिकारिक या अनिवार्य रूप से इन निजी सूचनाओं को सार्वजनिक करना उनके मूल अधिकारों का उल्लंघन है और निजता जो कि एक मूल अधिकार है उसे राज्य के द्वारा सम्मान और उसे सुरक्षा मिलनी चाहिए। और अगर राज्य ऐसा करता है तो फिर राज्य के इस कार्य का परीक्षण चार आधारों पर होना चाहिए, क्योंकि यह बात कही गई है सुप्रीम कोर्ट के द्वारा पुट्टू स्वामी मामले में। वो चार आधार देखिए क्या है। पहला तो यह है कि राज्य जो यह कार्य कर रहा है तो फिर यह कार्य किस कानून को समर्थन देने के लिए कर रहा है, पहला तो यह है। दूसरा, जिस कानून को समर्थन देने के लिए राज्य यह कार्य कर रहा है तो उस कानून का उद्देश्य क्या राज्य के विधिक उद्देश्य की पूर्ति करना है या किसी और उद्देश्य की पूर्ति करना है। तीसरा, कि राज्य उस कानून के अंतर्गत जो कार्य कर रहा है तो कानून का जो उद्देश्य है क्या वह उससे संबंधित है। और चौथा, कि राज्य उस कानून का जो उद्देश्य है उस उद्देश्य की प्राप्ति के सीमा तक ही अधिकार का उल्लंघन कर रहा है या नहीं कर रहा है। अब हम बात करते हैं तीसरे कारण की। आपत्तिकर्ता ने आरटीआई एक्ट की धारा एट वन आई का उल्लेख किया है, जिसके अंतर्गत वैसी निजी सूचना जो सक्रिय लोक गतिविधि से संबंधित है सार्वजनिक किए जाने लायक है। परंतु यहां यह बात स्पष्ट रूप से नहीं कही जा सकती कि आरटीआई आवेदक का पता सार्वजनिक करना सक्रिय लोक गतिविधि से संबंधित है।
और आपत्तिकर्ता ने उसी आरटीआई एक्ट की धारा एट वन आई के दूसरे पक्ष को नहीं देखा। ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए क्योंकि उसी में यह बात लिखी है कि सार्वजनिक सूचना अधिकारी मामले के निर्णय के आधार पर व्यक्तिगत जानकारी को सार्वजनिक करने की अनुमति देता है जिसमें सार्वजनिक हित का मामला जुड़ा हो। मतलब ये कि हर मामले पर उसे यह अधिकार नहीं है कि वह व्यक्तिगत जानकारी को सार्वजनिक करे। और दूसरी तरफ आरटीआई आवेदकों के नाम का खुलासा नहीं करना लोकहित से ही जुड़ा है। वह इसलिए क्योंकि व्यक्तिगत जानकारी को सार्वजनिक करने पर आरटीआई आवेदक के विरुद्ध हिंसा या बदले के कार्य करने की संभावना बढ़ जाती है और ऐसे कई मामले पहले भी हो चुके हैं। तो नागरिकों की निजता की सुरक्षा और लोक प्राधिकारियों की पारदर्शिता, ये एक ही सिक्के के दो पहलू हैं। एक पारदर्शी सरकार जो नागरिकों को निजता के अधिकार की गारंटी, सम्मान, सुरक्षा, प्रोत्साहन और उसको पूरा करता है, तो उसके कार्य में विरोधाभास नहीं दिखने चाहिए। प्रणाली में पारदर्शिता नागरिकों के अधिकारों को छोड़ने और नागरिकों को उसके अधिकारों से समझौता करने पर आग्रह करने के लिए बाध्य नहीं कर सकता है। तो आवश्यकता इस बात की है कि नागरिकों के अधिकारों और प्रणाली में पारदर्शिता के मध्य सामंजस्य को स्थापित किया जाए। अब इससे संबंधित यह प्रश्न प्रश्न है कि आरटीआई के संदर्भ में बॉम्बे हाईकोर्ट के निर्णय के आलोक में निजता के अधिकार पर चर्चा करें। अब हम बढ़ते हैं अपने तीसरे और अंतिम आर्टिकल की ओर, जिसका शीर्षक है the long road to food security. और इस आलेख को या आर्टिकल को हम जीएस पेपर थर्ड में शामिल विषय कृषि एवं खाद्य सुरक्षा के साथ जोड़कर देख सकते हैं। इस आर्टिकल का आधार है कुपोषण एवं खाद्य सुरक्षा। देखिए, अगर भारत में कुपोषण की हम स्थिति पर सुरक्षा करें तो कई आंकड़े हमारे पास मौजूद हैं, जैसे ग्लोबल हंगर इंडेक्स 2020 की रिपोर्ट, इसके अनुसार 107 देशों में भारत का स्थान कितना है? चौरानवे। और भारत बांग्लादेश, नेपाल और पाकिस्तान से भी पीछे है। वहीं यूनाइटेड नेशन के फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन के रिपोर्ट के अनुसार भारत में प्रतिदिन एक सौ चौरानवे मिलियन लोग भूखे सोते हैं, जो वैश्विक कुपोषित संख्या का 23% है। और कुपोषण के स्तर की बात की जाए तो कई अफ्रीकी देशों की तुलना में भारत में कुपोषण का स्तर दुगुना है। और अगर खाद्यान्न उपलब्धता एवं पोषण स्तर की हम बात करें तो भारत में विरोधाभासी स्थिति है। वह कैसे, वो देखिए। आजादी के इन 70 वर्षों में भारत खाद्यान्न के मामले में आत्मनिर्भर हो चुका है।
2018-19 के खाद्यान्न उत्पादन से संबंधित आंकड़े यह बताते हैं कि रिकॉर्ड तोड़ खाद्यान्न का उत्पादन हुआ। अगर उत्पादन स्थान की बात करें कुछ प्रमुख फसलों की, तो वैश्विक स्तर पर बाजरा उत्पादन में भारत का स्थान पहला है, जबकि चावल और गेहूं के मामले में दूसरा है। और बागवानी फसलों का भी उत्पादन भारत में अधिशेष रूप में होता है। लेकिन इन सब के बावजूद भी देश में कुपोषण की गंभीर स्थिति मौजूद है। उपभोक्ता मामला विभाग के अनुसार 2011 से 17 के बीच में फूड कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया के गोदाम में बासठ हजार टन खाद्यान्न बर्बाद हुए। और एक और रिपोर्ट के अनुसार देश में जहां फर्जी राशन कार्ड धारक मौजूद हैं, वहीं उचित लाभार्थियों के पास राशन कार्ड भी नहीं है। तो अब इन सब के बीच क्या उपाय निकलकर आ सकता है? तो उपाय यहां पर यह हो सकता है कि सरकार ज्यादा से ज्यादा फसलों को मिनिमम सपोर्ट प्राइस के दायरे में लाए, ताकि किसानों की आय में वृद्धि हो, और अगर किसानों की आय में वृद्धि होगी तो उनकी क्रय शक्ति में भी वृद्धि होगी, और उनकी अगर क्रय शक्ति में वृद्धि होगी तो फिर किसानों की खाद्य सुरक्षा भी सुनिश्चित होगी और उनके परिवार में पोषण स्तर में भी वृद्धि होगी। दूसरा उपाय क्या हो सकता है? तो पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम या सार्वजनिक वितरण प्रणाली और सार्वजनिक भंडारण, इन दोनों से संबंधित आधारभूत संरचना को मजबूत किया जाए। और तीसरा उपाय कि देश में दलहन उत्पादन को प्रोत्साहन दिया जाए, क्योंकि देश में प्रोटीन की मांग में वृद्धि हो रही है और प्रोटीन पूर्ति का सस्ता साधन दलहन है। अब इससे संबंधित प्रश्न देखते हैं। प्रश्न है कि भारत में खाद्यान्न भंडारण एवं पोषण में विरोधाभास की स्थिति है कैसे? तो इस प्रकार आज के इस संपादकीय से संबंधित वीडियो में हमने एक संपादकीय और तीन आलेख पर चर्चा की। इसके साथ ही इस वीडियो को यहीं विराम देते हैं। फिर मिलेंगे नई जानकारी के साथ। नमस्कार।
Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.